अक्सर उन्ही लोगों के दिल तूटते हैं जो हमेशा दूसरों का दिल रखने की कोशिश करते हैं कितना अच्छे बनोगे उतना दुख आओगे खुल कर उड़ने का शौक हमें भी है सिंदगी में मगर जिम्मेदारियों ने चकड़ के रखा है इंसान पर अंधा भरोसा करके देखो फिर वही वेक्ति सिखलाएगा कि किसी पर अंधा भरोसा क्यों नहीं करना चाहिए उग्र चाहे कोई भी हो सिंदगी रोच कोई न कोई शवद जरूर सिखाती है परिवार कितना अमीर है ये माने नहीं रखता है आपका परिवार कितना खुश है ये माने रखता है नशीव नसीब की बात है कोई नफुरत देखकर भी प्यार करता है और कोई बेबना मुहबत करके भी तनहा रह जाता है आसान नहीं उस शक्स को समझना जो जानता सब कुछ है लेकिन बोलता कुछ भी नहीं है जो लोग दर्द को समझते हैं वो लोग कभी भी दर्द की वज़ा नहीं बनते हैं लोग का तूटना बेहतर है जिले देखकर इंसान ही तूट जाए किसी की उतनी ही कदर करो चितनी हो आपकी करता है बेहिशाब कदर आपका शुकुर दवा कर देगी कितना एकीन करो छोटे लोगों पर इस दुनिया के लोगों ने अंदर से दिल ही निकाल दिया जो सबका होने का धवा और दिफवा करता है की मन की वो किसी का नहीं होता पश्री के लिए जीना ही है, इसलिए उने दोंचों तो तुमें दिल से चाहते हैं, रहना ही बेहतर हैं जवाने की हिसाब से क्योंकि दोखा खालाते हैं, अक्सर जादा बूलने वाले हैं, रिष्टे अगर मिलाने हो, तो पचास क्राम की जीब को 60 केजी के सरीर पर हावी नह वोने दागी बात होती है तो लोग छोड़ कर चले जाते हैं लोगों से सच्छी पूर्पत समाली क्यों नहीं जाती है। चुँ दिल का सच्चा होगा वो जगड़ा चाही रोज करें लेकिन आपको छोड़ कर कभी नहीं जाएगा। चुछ लोग दिल से और दिमाग से इसकदर निकल जाते हैं कि फिर वो नफरत की भी कादिल दे जो आपकी बुराई करें परने दो। क्योंकि ऐसी च्छोटी हरकत च्छोटी सोच के लोग ही करते हैं। करें के पीछे और पैसे वालों को पीछे कभी मत चलो क्योंकि वो कभी भी लात मार देते हैं। जर आता है अपने हम सफर के साथ बस एक हम ही हैं अकेले खड़े अपने गुजरिकल के साथ। वक्त ने मुझे चुप रहना सिखा दिया, जिन्दगी ने सब कुछ सैना सिखा दिया। अब हमें किसी से कोई उमीद नहीं क्योंकि हालातों ने हमें अकेला रहना शिखा दिया। कुछ तो हमारे इतने सुपशिंदक होते हैं कि हमारा शुब होते हुआ देखते ही चिंदा करने लगते हैं सब भी उन्हीं पर करो जिस पर आपको यकीन हो कि वो तुम्हें मना देगा रिस्ते निगाने के लिए उपशूरत में बल्कि समझदार साथी की चरूरत होती है जब इनसान हंगीली जलना से इख लेता है तो फिर कोई साथ हो या ना हो कोई फर्क नहीं पर सिंदगी में पैसे और पावर को कोई नहीं बल्कि शवभाव और शमन्दों को आहिए देनी चाहिए जीवन का वही रिस्ता सब्चा है जो आपकी पीठ पीछे भी आपको शमान के जब ज़्यादा हशने और बोलने वाला इंसान अगर चुप हो जाए तो समझ लीजिए कि वो अंदर से तूट गया आशान नहीं ओशक्स को समझना जो जानता सब कुछ है लेकिन बोलता कुछ भी अल्ला ऐसा करो कि दूसरों की चीज से ज़्यादा तुमारी हार के चर्चल देख लोक्यों की नहीं जिन्दगी वापस आती है और नहीं जिन्दगी से गए हुए लोग वापस आती है